हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका एक और ने फ्रेस एपसोड के साथ CST Knowledge Base में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सरकार के एक नए फैसले के बारे में जिसके मुताब़े 9 वी और 10 वी क्लास के बच्चों का बीमा होगा सबसे पहले ये सेवा राइस्थान में सुरू की गई है तो अगर आप भी इसके बारे में पूरी चानकारी चाते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहें और वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपके आभी तक इस चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर नोटिफकेशन आउन कर लें क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इंफर्मिशनल वीडियो लाता रहता हूँ चलिए सुरू करते हैं अब सरकारी स्कूलों के साथ ही प्राइवेट स्कूलों में पढ़ने वाले नोवी और दसवी क्लास के बच्चों का भी दुरगटना वीमा होगा देश में ऐसा पहली बार राजिस्थान में और हो रहा है दुरगटना होने पर पीडित स्टूरेंट या उसके परिवार को भीमा धन दिया जाएगा और इस भीमा की अबधी एक साल के होगी अभी तक राजिय में सरकारी स्कूलों के बच्चों के लिए दुरगटना भीमे का प्रावधान था लेकिन छोटी मोटी दुरगटनाओं में आंसिक या इस्थाई रूप से दिव्यांग होने पर हाच्चे में मौत होने पर प्राविट स्कूलों के बच्चों को किसी तरह की साहता या मदद देने का प्रावधान नहीं था लेकिन अब राजे सरकार ने प्राविट स्कूल के बच्चों के पेरेंट्स को आर्थिक साहता देने के लिए इनको भी इसमें सामिल किया है निदेशक मासी नतमल डिडेल ने इसके आदेश भी जारी कर दिये है अब आपके मन में एक सवाल जरूर उट रहा होगा कि इस भीमे को कैसे लिया जा सकता है और इसके लिए क्या करना होगा इसके लिए पेरेंट्स को स्कूल को ही कॉन्टेक करना पड़ेगा लेकिन इसकूल की जिम्यवारी बनती है कि वो प्रीमियम रासी और विद्यार्थों की सूची इस्थान्य राजे बीमा और प्रावधाई निदी विभाग में जमा करवाए जहां सर्तों के अनुसार एक साल की पॉलिसी जारी होगी इस योजना में बीमा सेणी को दो भाग में बाटा गया है 50 रुपे प्रीमियम पर 1,00,00 का और 25 रुपे प्रीमियम पर 50,000 रुपे का बीमा होगा ये रासी पेरेंट्स को एक बार ही देनी होगी सरकार के ये योजना आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही इसी तरह की और अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकम को दवा कर नोटिफिकेशन ओन कर लें ताकि नेक्स्ट अपडेट आपको सबसे पहल मिल सके तो इसी के साथ आज की स्वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत